जोहार संगी साथी, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel bound to education में। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस नए वीडियो में। आज का ये video JSSC lab assistant and JSSC PGT chemistry के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत अधिक महत्वपूर्ण होने वाला है। आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे स्टडी ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड से आपके आने वाले परीक्षा में किस प्रकार के प्रश्न बनेंगे। दोस्तों आज का ये वीडियो एक प्रकार से आपके लिए mock test भी होने वाला है, जहां पे आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर स्वयं से देने का प्रयास करना होगा। आप वीडियो को पॉज करके उसको खुद से सॉल्व कर सकते हैं और अपना टेस्ट कर सकते हैं कि आपने अपना preparation कितना तक किया है। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और आते हैं आज के पहले प्रश्न पर। तो क्वेश्चन नंबर 25 तक हम लोगों ने ऑलरेडी देख चुका था, आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 26 को देखने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है, using anhydrous AlCl3 as catalyst which one of the following reactions produce ethyl benzene. तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, एनहाइड्रस AlCl3 को कैटलिस्ट की तरह यूज किया जा रहा है और एक रिएक्शन प्रोसीड किया जा रहा है जहाँ पे प्रोडक्ट के रूप में हमें इथाइल बेंजीन प्राप्त हो रहा है। तो यहाँ पे सारे ऑप्शंस को देखिए ध्यानपूर्वक और बताइए कि क्वेश्चन नंबर 26 का करेक्ट आंसर क्या होगा। याद कीजिए, इथाइल बेंजीन बनाने के लिए हम लोग एल्किन का रिएक्शन करवाते हैं C H two double bond C H two. Alkene का रिएक्शन हम लोग करवाते हैं सी सिक्स एच सिक्स के साथ, ठीक है, in presence of anhydrous AlCl3 ये जाकर के बनता है इथाइल बेंजीन, ठीक है। प्रोसीड किस प्रकार होता है, कैटायन बनता है C H three C H two double bond C H two जो एल्किन होता है, इसको जब anhydrous AlCl3 anhydrous AlCl3 के प्रेजेंस में हम लोग रिएक्ट करवाते हैं और यहाँ पे HCl लेते हैं, तो ये इस प्रकार से प्रोसीड होता है कि ये जो एक Cl यहाँ पे है ये AlCl3 के साथ चला जाता है और AlCl4 minus बनता है और यहाँ पे जो हाइड्रोजन है ये यहाँ पे अटैच हो जाता है और CH3 single bond CH2 यहाँ पे कैटायन बनाता है, ठीक है। यहाँ पे जो इंटरमीडिएट बनता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, इस टाइप का इंटरमीडिएट बनता है CH3 single bond CH2 ये कैटायन बनता है, ठीक है। ये बेंजीन रिंग के साथ अटैक करके फिर हमें इथाइल बेंजीन प्रोवाइड करता है। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बेंजीन का रिएक्शन यहाँ पे हो रहा है सी सिक्स एच सिक्स, माफ कीजिएगा, यहाँ पे एल्किन का रिएक्शन हो रहा है बेंजीन के साथ सी सिक्स एच सिक्स के साथ और हमें प्रोडक्ट के रूप में मिल रहा है इथाइल बेंजीन और यहाँ पे एनहाइड्रस AlCl3 का उपयोग करते हैं और HCl का भी यहाँ पे उपयोग करते हैं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर 27। मेरे ख्याल से आप सभी ने स्वयं से इस क्वेश्चन का आंसर दिया होगा, उसके बाद ही वीडियो को कंटिन्यू किया होगा। आप चाहेंगे तो हर एक क्वेश्चन को जब मैं करवाऊंगा तो उसको पॉज कर लीजिएगा वीडियो को, उसके बाद खुद से बनाइएगा और उस वीडियो को कंटिन्यू कीजिएगा। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 27 है, the treatment of benzene with isobutene in the presence of sulphuric acid gives. यहाँ पे कहा गया है the treatment of benzene, benzene का ट्रीटमेंट हो रहा है आइसोब्यूटीन के साथ, तो यहाँ पे प्रोडक्ट्स क्या मिलेगा ये आपको बताना है। यहाँ पे कंडीशन लिया गया है in presence of sulphuric acid के प्रेजेंस में आपका रिएक्शन प्रोसीड हो रहा है। तो क्वेश्चन नंबर 27 का करेक्ट आंसर आप सभी देने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ पे जिस प्रकार से कहा गया है उस प्रकार से हम लोग लिखते हैं रिएक्टेंट को। बेंजीन दिया गया है तो सबसे पहले हम लोग बेंजीन को लिखते हैं, ये बेंजीन रिंग हो गया। उसके बाद दिया गया आइसोब्यूटीन, तो आइसोब्यूटीन किस टाइप से होता है? आइसोब्यूटीन ये टू डिग्री ब्यूटीन होता है, C H two C H three ये होल टू हो जाएगा और C double bond C H two, ऐसा ही होता है आइसोब्यूटीन। यहाँ पे देखिए टू डिग्री ब्यूटीन को ही हम लोग आइसोब्यूटीन कहते हैं। उसके बाद देखिए in presence of sulphuric acid, और इसमें रिएक्शन कंडीशन लिया गया सल्फ्यूरिक एसिड जो कि है H two S O four. तो आपको यहाँ पे क्या प्रोडक्ट मिलेगा, तो यहाँ पे देखिए इसमें प्रोडक्ट मिलता है, ये बेंजीन रिंग जो है वो जैसा का तैसा रहेगा और यहाँ पे आपको जो ब्यूटीन है वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा, C H three C H three और ऊपर में सी एच थ्री, तो ये बनेगा टर्सियरी ब्यूटाइल बेंजीन। ये आपको प्रोडक्ट बनेगा टर्सियरी ब्यूटाइल बेंजीन। तो इस जो ये जो रिएक्शन दिया गया है तो इस प्रकार से प्रोसीड होगा। थोड़ा सा अच्छे से अपना कॉपी में लिख लीजिएगा। तो इसका जो प्रोडक्ट होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा tertiary butyl benzene, option C इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है toluene on oxidation with dilute H N O three gives. Toluene का ऑक्सीडेशन हो रहा है, रिएक्शन कंडीशन है डाइल्यूट एच एन ओ थ्री, तो ये क्या देगा ये आपको बताना है। बेंजाल्डिहाइड देगा, नाइट्रोटोलुइन देगा, बेंजोइक एसिड देगा या फिर फिनॉल देगा। क्वेश्चन नंबर 28 का आप सभी करेक्ट आंसर देने का प्रयास करेंगे। तो क्वेश्चन को पढ़ते ही इसका जो आंसर है वो आ गया होगा आपके माइंड में। यहाँ पे टोलुइन का रिएक्शन किया जा रहा है एच एन ओ थ्री के साथ, ठीक है। टोलुइन किस टाइप से होता है, इस टाइप से इसका स्ट्रक्चर होता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये आपका टोलुइन होता है, बेंजीन रिंग के ऊपर सी एच थ्री रहता है, इसी को हम लोग टोलुइन कहते हैं। और इसका रिएक्शन करवाया जाता है एच एन ओ थ्री के साथ, ठीक है। तो आप सभी को पता चल गया होगा एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्ट करवा रहे हैं तो क्या बनेगा, नाइट्रो टोलुइन बनेगा। एक ही ऑप्शन आपका करेक्ट हो सकता है, ऑप्शन बी नाइट्रो टोलुइन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है aromatization of n heptane. N heptane का एरोमेटाइजेशन किया गया by passing over A L two O three plus C R two O three, A L two O three और सी आर टू ओ थ्री में पास किया गया। Catalyst at seven seventy three kelvin यहाँ पे टेम्परेचर लिया गया है, तो प्रोडक्ट क्या बनेगा ये आपको बताना है, ठीक है।
तो यहाँ पे एन हेप्टेन, ठीक है, एन हेप्टेन, एन हेप्टेन का किया जा रहा है, एन हेप्टेन, एन हेप्टेन का एरोमेटाइजेशन किया जा रहा है in presence of A L two O three plus C R two O three. Condition लिया गया है सेवन सेवेंटी थ्री केल्विन। तो यहाँ पे जो आपका प्रोडक्ट बनेगा वो प्रोडक्ट बनने वाला है टॉलविन, ठीक है, आपका प्रोडक्ट बनेगा ऑप्शन बी टॉलविन, टॉलविन आपका प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 29 का। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, arrange the following set of compounds in the order of their decreasing reactivity with an electrolyte, माफ कीजिएगा इलेक्ट्रोफाइल। तो यहाँ पे डिक्रीजिंग ऑर्डर में आपको रिएक्टिविटी के डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। तो यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शन दिए गए हैं, एक, दो और तीन। इसको अरेंज कीजिए और बताइए क्वेश्चन नंबर थर्टी का करेक्ट आंसर क्या होगा। इलेक्ट्रोफाइल मतलब होता क्या है? इलेक्ट्रोफाइल मतलब होता है नेगेटिव चार्ज पर अटैक करने वाला, जो कि नेगेटिव चार्ज पर अटैक करता है उसको हम लोग इलेक्ट्रोफाइल कहते हैं। तो नेगेटिव चार्ज पर कौन अटैक करेगा? जिसके पास ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज होगा, अर्थात कि जिस रिंग में ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज हमें देखने को मिलेगा वो ज़्यादा रिएक्टिव होगा, ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल अर्थात कि नेगेटिव चार्ज पे अटैक करेगा। नेगेटिव चार्ज पे कब अटैक करेगा? जब उसके पास पॉजिटिव चार्ज होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑर्डर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, one is greater than two is greater than three, option A इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty one, the reaction of, इसमें इसका रिएक्शन किया गया है एच बी आर के साथ, तो यहाँ पे प्रोडक्ट आपको क्या मिलेगा ये बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का आप सभी करेक्ट आंसर देंगे। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा मार्कोनिक ऑफ रूल के अनुसार जो बी आर है यहाँ पे आकर के अटैच होगा, सी एच इस पोजीशन पे आकर के बी आर अटैच होगा, ठीक है, और आपका एच जो है इस सी एच के साथ एच अटैच हो जाएगा। तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए question number thirty two, a single compound of the structure, इस स्ट्रक्चर का सिंगल कंपाउंड क्या होगा, इसके ऑप्शंस को देखते हैं। Is obtained from ozonolysis of which of the following cyclic compound. अच्छा, इसमें से ओजोनोलाइसिस किया गया और जो हम लोग का ये वाला कंपाउंड बना था ये कंपाउंड बना, ठीक है, तो आपको किससे बना है ये आपको बताना है। चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देंगे। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। इसको अगर आप ओजोनोलाइसिस करते हैं तो जो मैंने अभी देखा है दिखाया प्रोडक्ट वो बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what products are formed when the Following compound is treated with Br2 in presence of FeBr3। क्या प्रोडक्ट आपको मिलेगा formed when the following compound, इसमें से ये कंपाउंड दिया गया है, इसको ट्रीट किया गया है Br2 के साथ in presence of FeBr3, तो कौन सा प्रोडक्ट आपको मिलेगा ये आपको आंसर में बताना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ये क्या है, इसको क्या कहा जाता है, जाइलिन कहा जाता है, इसी को जाइलिन कहा जाता है, ठीक है। एम जाइलिन मेटा पोजीशन पे यहाँ पे सी एच थ्री ग्रुप है तो एम जाइलिन हो गया। तो एम जाइलिन का रिएक्शन करवाया जा रहा है बी आर टू के साथ in presence of F E B R three, तो आपका प्रोडक्ट जो बनेगा वो ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे बी आर ग्रुप आता है, ठीक है। इसको याद रखेंगे, ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे बी आर ग्रुप आएगा। तो कौन सा देखिए करेक्ट ऑप्शन होगा, देखिए क्वेश्चन नंबर जो थर्टी टू है, माफ कीजिएगा थर्टी थ्री क्वेश्चन नंबर का जो आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा, ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे आपका यहाँ पे बी आर ग्रुप आएगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए question number thirty four, some meta directing groups in aromatic substitution are given, which one is the most deactivating, ठीक है। मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप कुछ कुछ दिया गया है तो उसमें से कौन सा ज़्यादा डीएक्टिवेटिंग होगा ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का करेक्ट आंसर देंगे। तो एन ओ टू जो होता है ये ज़्यादा डीएक्टिवेटिंग होगा, क्यों, इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप है और ज़्यादा electron withdrawing group which is the most deactivating group, जितना अधिक इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप होगा उतना ज़्यादा डीएक्टिवेटिंग ग्रुप होता है। तो एन ओ टू इसमें से देखिए सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप है तो सबसे ज़्यादा ये डीएक्टिवेटिंग ग्रुप होगा। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का, ठीक है, ऑप्शन सी। आगे चलते हैं और क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, which of the following compounds will not undergo Friedel Craft reaction easily. कौन सा ऐसा कंपाउंड है जो कोई Friedel Craft reaction easily show नहीं करेगा, जाइलिन, नाइट्रोबेंजीन, टोलुइन या फिर क्यूमिन। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का करेक्ट आंसर आप सभी देने का प्रयास करेंगे। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नाइट्रोबेंजीन। क्यों? क्योंकि नाइट्रोबेंजीन जो होता है ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप होता है, ठीक है, जिसके कारण फ्राइडल क्राफ्ट रिएक्शन इजीली नहीं शो करेगा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty six, in the following reaction, एक रिएक्शन यहाँ पे दिया गया है, ए यहाँ पे मेजर प्रोडक्ट बन रहा है, बी माइनर प्रोडक्ट बन रहा है। The major product is, major product कौन सा है ये आपको बताना है। चलिए वीडियो को पॉज कीजिए और बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा थर्टी सिक्स का। इस रिएक्शन में आपको मेजर प्रोडक्ट कौन सा मिलने वाला है, तो इसको आप ध्यानपूर्वक देखिए, ऑप्शंस को देखिए और बताइए कि आपका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो इससे पहले हम लोगों ने जो बी are to का केस देखा, बी आर का देखा, उसी प्रकार यहाँ पे से होगा। यहाँ पे ओ एच ग्रुप आएगा और यहाँ पे एच ग्रुप आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कौन सा करेक्ट आंसर होगा, तो चलते हैं, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। देखिए ओ एच ग्रुप यहाँ पे आ गया है और एच ग्रुप यहाँ पे ऐड हो गया है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा option C.
नेक्स्ट क्वेश्चन है the function of L C L three in Friedel Craft reaction is. Friedel Craft reaction में एल सी एल थ्री का क्या फंक्शन होता है? To absorb H C L, to absorb water, to produce nucleophile या फिर to produce electrophile. Question number thirty seven का आप सभी करेक्ट आंसर देंगे। देखिए फ्राइडल क्राफ्ट रिएक्शन में एल सी एल थ्री का क्या काम रहता है, यहाँ पे देखिए फ्राइडल क्राफ्ट रिएक्शन क्या होता है, आर सी एल मान लेते हैं और यहाँ पे इसको एल सी एल थ्री के साथ रिएक्ट जब कराते हैं तो यहाँ पे आर प्लस बनता है, ठीक है, और यहाँ पे A L C L four minus बनता है। तो यहाँ पे क्या बन रहा है, इलेक्ट्रोफाइल बन रहा है, ठीक है, इलेक्ट्रोफाइल बन रहा है, ये आर आपको दिख रहा है ना, तो इलेक्ट्रोफाइल बन रहा है। तो यहाँ पे फ्राइडल क्राफ्ट रिएक्शन में एल सी एल थ्री का मेन कार्य क्या रहेगा, इलेक्ट्रोफाइल बनाना। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा to produce electrophile, option D इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का आंसर याद रखेंगे ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है acetylene can be obtain by the reaction of. Acetylene किससे बनता है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का करेक्ट आंसर देंगे। एसिटाइलिन किसको कहा जाता है? एसिटाइलिन अर्थात कि एल्किन, एल्किन को ही एसिटाइलिन कहा जाता है। एल्किन का फॉर्मूला क्या होता है, C N H two N minus two N minus two, ये होता है एल्किन का formula. C triple bond C के द्वारा हम लोग दर्शाते हैं, ठीक है। तो इसमें से कौन सा ऐसा रिएक्शन है जिसमें एसिटाइलिन बनेगा ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B, C H I three plus A G का रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पे आपका एल्किन बनेगा। याद रखेंगे सी एच आई थ्री दो मोल लेंगे और ए जी यहाँ पे सिक्स मोल लेंगे, ठीक है, तभी आपका यहाँ पे रिएक्शन प्रोसीड करेगा और आपका प्रोडक्ट यहाँ पे बनेगा C H triple bond C H और साइड प्रोडक्ट के रूप में ए जी आई बनेगा, ठीक है, और यहाँ पे सिक्स ए जी आई बनेगा और ये बनेगा C H C H alkene या फिर एसिटाइलिन। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए which of the following compound is aromatic, कौन सा कंपाउंड एरोमेटिक है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का करेक्ट आंसर बताएंगे। इस क्वेश्चन को मैंने पहले ही बताया था। एरोमेटिक जो होते हैं, एरोमेटिक के बहुत सारे क्राइटेरिया हैं, जैसे कि हकल रूल फॉलो करने चाहिए, ठीक है, प्लानर होना चाहिए, साइक्लिक होना चाहिए। तो इन सभी को अगर आप देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपका एरोमेटिक हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, question number forty. Next question है which of the following is aromatic, इसमें से कौन सा एरोमेटिक है ये आपको बताना है। Cyclopentadiene cation, cyclo octatriene cation, cyclo heptatriene या फिर साइक्लो हेप्टाट्राइनाइल कैटायन, कौन सा आपका एरोमेटिक होगा ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का करेक्ट आंसर हो जाएगा Option D cycloheptatrienyl cation. Option D इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 42, angle strain in cyclopropane is. Cyclopropane में एंगल स्ट्रेन क्या होने वाला है? 24 डिग्री 44 मिनट, 99 डिग्री 44 मिनट या 44 मिनट 5 डिग्री 16 मिनट। तो देखिए एंगल स्ट्रेन जो होगा इन साइक्लोप्रोपेन, इसका एंगल स्ट्रेन होता है 24 डिग्री 44 मिनट। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, हम लोग जानते हैं कि साइक्लोप्रोपेन इस टाइप से होता है और इसका जो एंगल होता है ये कितना होता है, 60 डिग्री का एंगल होता है। और डेविएशन हम लोग किससे निकालते हैं, 109 डिग्री 28 मिनट से निकालते हैं, माइनस सिक्सटी करेंगे डिवाइडेड बाई 2 डिग्री करते हैं, तो इसमें आप अगर बैठाएंगे तो आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा 24 डिग्री 44 मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए 43, in the following most stable conformation of n butane. N butane का मोस्ट स्टेबल कन्फॉर्मेशन कौन सा होगा ये आपको बताना है। तो चलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर 43 का ऑप्शंस को देखिए और बताइए कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। In the following most stable conformation of n butane, तो एन ब्यूटेन का मोस्ट स्टेबल कन्फॉर्मेशन हो जाएगा ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, option B question number 43 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। ठीक है, यहाँ पे देखिए सी एच थ्री और सी एच थ्री एक दूसरे से दूर हैं तो यहाँ पे स्टेरिक हिंड्रेंस कम लगेगा। ठीक है, लीस्ट स्टेरिक रिपल्सन होगा, रिपल्सन जो होगा वो लीस्ट होगा, इसीलिए मोस्ट स्टेबल होगा, तो ये ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए क्वेश्चन नंबर, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, question number 44, the reaction of toluene with Cl2 in presence of FeCl3 gives X and reaction in the presence of light gives Y, thus X and Y are. यहाँ पे देखिए Cl2 का यहाँ पे रिएक्शंस विथ टोल्विन, टोल्विन का रिएक्शन क्या गया Cl2 in presence of FeCl3 और एक बार यहाँ पे लाइट के प्रेजेंस में रिएक्शन करवाया गया, तो X और Y क्या बनेगा ये आपको बताना है क्वेश्चन नंबर 44 का। तो FeCl3 का जब रिएक्शन करवाते हैं तो ऑर्थोक्लोरोटोल्विन और पाला पराक्लोरोटोल्विन बनता है, और जब एच न्यू या फिर लाइट के प्रेजेंस पे करते हैं तो ट्राइक्लोरोमिथाइल बेंजीन बनता है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। जब FeCl3 में टोल्विन को रिएक्शन करवाते हैं तो आपका प्रोडक्ट बनता है ऑर्थो एंड परा क्लोरोटोल्विन, और यहाँ पे जो लाइट के ऑप्शन प्रेजेंस में अगर आप कराएंगे तो यहाँ पे बनेगा ट्राइक्लोरोमिथाइल बेंजीन। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in a set of reaction ethyl benzene yielded a product D. यहाँ पे इथाइल बेंजीन में एक प्रोडक्ट बन रहा है डी, तो ये डी क्या होगा आपको बताना है। चलिए ऑप्शंस को देखिए और बताइए कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 45, तो यहाँ पे देखिए रिएक्शन प्रोसीड कर रहा है, इथाइल बेंजीन दिया गया है, के एम एन ओ फोर लिया गया है, के ओ एच बन रहा है। तो यहाँ पे बी जो प्रोडक्ट बनेगा, यहाँ पे ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो यहाँ पे कार्बोक्स, यहाँ पे कार्बोक्सिलिक सी ओ ओ एच ग्रुप आ जाएगा और फिर B R two F E C L three किया जा रहा है, तो यहाँ पे सी जो बनेगा यहाँ पे आपका बी आर ग्रुप आ जाएगा, मेटा पोजीशन पे बी आर ग्रुप आएगा और फिर आपका ये सी हो जाएगा, ये सी प्रोडक्ट बनेगा और उसके बाद यहाँ पे C two H five O H F E C L three किया जा रहा है, तो यहाँ पे एस्टर ग्रुप आएगा, ठीक है। ये आपका बेंजीन रिंग हो जाएगा और यहाँ पे C O O C two H five हो जाएगा और यहाँ पे मेटा पोजीशन पे बी आर रहेगा ही। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा देखिए ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ऑप्शन डी ये आपका करेक्ट आंसर होगा। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। आज हम लोगों ने ट्वेंटी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का रिवीजन कर लिया है। इसी प्रकार जितने चैप्टर को आपने पढ़ा है सबका रिवीजन करते रहें, आपका एग्जाम नज़दीक है, जल्दी आपका एग्जाम होने वाला है। आज की इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं।